तो दोस्तों, गर्मियों में ना अक्सर मैं ये वाली रेसिपी बनाती हूँ। मेरे घर में सभी को बहुत पसंद है। मैंने सोचा चलिए आज आपके साथ भी ये रेसिपी शेयर करते हैं। बनाने में बहुत ही कम समय लगेगा एंड इसका जो कॉम्बिनेशन और टेस्ट है ना कमाल का है। तो मैंने यहाँ पर आधा कप मूंग की दाल को दो घंटे पहले ही भिगो दिया था। अगर आपके पास समय ना हो तो आप रात को भी भिगो कर रख सकते हैं। सुबह आप इसका नाश्ता बना लीजिए। अब मूंग की दाल का जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल लेंगे और इसे डालेंगे मिक्सर जार में। दो चम्मच पानी डालकर इसकी पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए एकदम परफेक्ट गाढ़ी सी पेस्ट इसकी बनकर तैयार हो चुकी है। इसे हम किसी भी थाल या परात में ट्रांसफ़र करेंगे। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे एक कप गेहूँ का आटा। उसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे कुछ बेसिक सूखे मसाले। तो थोड़ी सी हमें इसमें डालनी है हींग, जिससे डाइजेशन भी अच्छा होता है एंड फ्लेवर भी काफ़ी बढ़िया मिलेगा। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप यहाँ पर बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, मेरे बच्चे पसंद नहीं करते इसलिए मैं ऐड नहीं करती यहाँ पर। एक टीस्पून हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक तिहाई छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और एक टीस्पून के करीब हम इसमें डालेंगे नमक। बस ये बेसिक सूखे मसाले जो हमारे घरों में हमेशा अवेलेबल होते हैं वो सब डालना है और इन सबको करना है मिक्स, इन सब का लगाना है आटा। तो दोस्तों स्टार्टिंग में तो हम कोशिश करेंगे कि हम इसमें पानी ना डालें, जितना पॉसिबल होगा इस दाल के मिश्रण में ही आटा लगाकर हम तैयार कर लें। अगर आपको फिर भी थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में इस नाश्ते को बनाना है तो जब ये अच्छे तरीके से गुंथ जाए और आपको लगे कि फिर भी ड्राई लग रहा है तो आप दो तीन चम्मच पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पानी का इस्तेमाल नहीं किया और इस तरीके से सेमी सॉफ्ट आटा हम लगाकर तैयार कर लेंगे। दोस्तों इस आटे में ना हमको चाहिए एक लचक और एक सॉफ्टनेस, तो उसके लिए लास्ट में क्या करना होगा ना, हम इसमें डालेंगे आधा टीस्पून देसी घी। जब आटा आपका पूरी तरीके से गूंथ कर तैयार हो जाएगा ना, उसके बाद ही हमें देसी घी डालना होता है। ऐसा करने से जो आटे का टेक्सचर है वो भी बहुत सॉफ्ट एंड सिल्की होता है, साथ ही इसमें एक बढ़िया सी लचक भी आ जाती है। तो बस देसी घी डालकर हम इसे थोड़ा सा गूंथ लेंगे और फिर हम इसे कवर करके पाँच से छः मिनट छोड़ देते हैं, थोड़ा सा आटा आराम कर ले। अब आटे के साथ बनाएंगे एक परफेक्ट साइड डिश जो कि है आम रस। दोस्तों गर्मियों में आम हमारे पास अवेलेबल होते हैं तो मैं डेफिनेटली इसे क्विकली बनाकर रेडी करती हूँ क्योंकि बच्चों को ये जो कॉम्बिनेशन है ना बहुत पसंद आता है। बस हमें यहाँ पर क्या करना है ना, मैंगो पल्प ले लेनी है, उसमें हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच शुगर, एक टीस्पून नमक और एक कप पानी। दोस्तों यहाँ पर आप शुगर को स्किप भी कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। बच्चों को थोड़ा सा मीठा पसंद आता है इसलिए मैं ऐड करती हूँ। इसके बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्सी जार में पीस लीजिए और एक स्मूथ पेस्ट बनाकर रेडी कर लीजिए। इसको हम किसी भी कंटेनर में ट्रांसफ़र करेंगे और थोड़ी देर ना आप इसे फ्रीज़र में ऊपर रख दीजिएगा ताकि ये बढ़िया से ठंडा हो जाए। ये जो आमरस है ना, जितना अच्छा ठंडा होगा ना ये उतना ही बढ़िया लगता है बच्चों को। तो बस इसे बनाना पाँच मिनट का खेल है, फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है।
आमरस मैंने स्टार्टिंग में ही बना लिया था और उसको ठंडा होने के लिए रख दिया ताकि अच्छे तरीके से ये चिल्ड हो जाए। उसके बाद हमने जो आटा लगाया था ना, उसके ऊपर हल्का सा सूखा आटा लगाएँगे और इसकी पतली पतली सी पूरी बेल कर तैयार कर देंगे। आज हम बना रहे हैं मसाला पूड़ी, जिसका टेस्ट एकदम डिफरेंट होता है, बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बनती है एंड ट्रस्ट मी आम रस के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। अच्छा एक और चीज़ बता देती हूँ, कई बार ना मैं इसी आटे से ना क्रिस्पी सी रोटी भी बना लेती हूँ। क्या होता है, कई लोगों को ना ऑयली खाना ज़्यादा पसंद नहीं होता या फिर डीप फ्राई पसंद नहीं करते, तो यहाँ जहाँ तक हमने आटा लगाया ना वहाँ तक प्रोसेस बिल्कुल सेम रहेगा। उसके बाद बस आप इसकी रोटी बनाइए, थोड़ा सा देसी घी लगाकर आप सर्व करेंगे तो वो रोटी भी बहुत टेस्टी लगती है आमरस के साथ। अगर आप ऑयल को लेकर कॉन्शियस हैं तो आप वैसे भी बना सकते हैं, पर भाई मेरे बच्चों को पूरी पसंद है तो बस गर्मा गर्म तेल में हम डालेंगे ये पूरी। तेल गर्म होना चाहिए, उसके बाद हम इस पूरी को डालेंगे, ऊपर से प्रेस करेंगे तो ये फूल जाएगी। जितनी पूरी आप बनाएंगे ना सभी फूल जाएंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस दोनों साइड से अलटते पलटते हुए बढ़िया से एकदम क्रिस्पी कर लीजिए। आप यहाँ पर छोटे छोटे साइज़ की पूरियाँ भी बना सकते हैं, बड़े साइज़ की भी बना सकते हैं, जैसी आपको पसंद हो। बस आपको तेल गरम रखना है हाई फ्लेम पर और इसके बाद ऊपर से इसको प्रेस करना है ताकि अच्छे से फूल जाए। हल्का सुनहरा रंग आने तक आप इसे कुक करें। ये जो पूड़ियाँ होती हैं ना, मसाला पूड़ी, ये बहुत अच्छी लगती है। इनके साथ सर्व करने के लिए आपको किसी सब्जी की भी ज़रूरत नहीं है, ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो बस ये छोटी छोटी वाली भी हमने बनाकर रेडी कर ली है, एकदम बढ़िया से क्रिस्पी हो चुकी है। इन्हें हम बाहर निकाल लेते हैं। इवन दोस्तों आप इस रेसिपी को बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छी लगती है। सॉफ्ट होने के बाद भी ये मसाला पूड़ी का जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आएगा। तो बस अभी हमारी क्रिस्पी पूरी तैयार है। आम रस के साथ ठंडा ठंडा आम रस रखिए और इन्जॉय कीजिए। एंड मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय।